हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? बढ़िया एकदम। तो जैसा कि कल मैंने आपसे कम्युनिटी पोस्ट में प्रॉमिस किया था कि आज मैं आपके सामने लेके आऊंगा द KOHINOOR of Physics, तो आज ये वीडियो है about the KOHINOOR of physics, respected Hitesh Sharma sir, जिनको हम बहुत ही ज्यादा ढूंढ के लेके आए हैं आप सबके लिए। Hitesh Sharma sir के बारे में मैं बताऊं तो पिछले तेरह साल से वो इंडिया के टॉप इंस्टीट्यूट्स में head of department of physics रह चुके हैं, एचओडी ऑफ Physics रह चुके हैं और हमारी रिक्वेस्ट के बाद वो physics Wallah का भी पार्ट बन गए हैं। अगर आप इनकी रैंक प्रोड्यूसिंग की बात करो तो both in IIT advance as well as in AIIMS, दोनों के अंदर इन्होंने करीब करीब हर ईयर में एक सिंगल डिजिट या double digit, yes a single digit या डबल डिजिट रैंक प्रोड्यूस की हुई है। पर यार सबसे ज्यादा मजा आता है इनके Physics में जो पेशेंस है ना, Physics के जो कॉन्सेप्ट्स हैं उसको पढ़ने में एक अलग ही तरीका है पढ़ाने का। ये वीडियो देख के आपको बहुत मजा आने वाला है। Hitesh sir currently physics Wallah के selection oriented batch Prahar batch के अंदर Physics पढ़ा रहे हैं और आपके अपकमिंग प्रयास 2.0 में भी आपकी Physics फैकल्टी होने वाले हैं। ये वीडियो देखो और एंजॉय करो इस वीडियो को। बच्चों पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट। और एक बात और, प्रयास 2.0 में ऐसे ही बहुत सारे धमाके होने वाले हैं।
हेलो बच्चों, कैसे हो सभी लोग? My name is Hitesh Sharma और मैं हूं आपका भौतिकी का अध्यापक, मतलब Physics का टीचर। ओके, तो मुझे तेरह सालों से ज़्यादा हो गए हैं Physics पढ़ाते हुए और मैं आईआईटी धनबाद से ग्रेजुएशन करके निकला था दो हज़ार आठ में और तभी से मैं Physics पढ़ा रहा हूँ। काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट में Physics पढ़ाए और काफ़ी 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 सारे सिलेक्शंस मेरे हाथों से निकले हैं। बहुत बहुत अच्छे बच्चे मुझे भगवान की दया से मिले और लगभग कहें तो पाँच सौ से ज़्यादा सिलेक्शंस आईआईटी में मेरे हाथों से निकाले जा चुके हैं इन तेरह सालों में। उन बच्चों में कुछ कॉमन ट्रेट्स मुझे देखने को मिले जिनके बारे में मैं आपको कुछ बताऊंगा और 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 काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट बातें इस वीडियो में होंगी जो कि हम कुछ क्वेश्चंस के फॉर्म में भी देखेंगे। तो शुरुआत करते हैं इस लेक्चर की जल्दी से। चलिए, पहली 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 स्लाइड है आपकी। ये कुछ पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए कि भाई इनमें कुछ डिफरेंस है या ये सेम बातें ही हैं और किस पर मुझे ज़्यादा इंपॉर्टेंस, ज़्यादा एम्फेसिस, ज़्यादा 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 मेहनत करने की ज़रूरत है। तो पहला पॉइंट है अंडरस्टैंडिंग वर्सेस रट्टा।
अंडरस्टैंडिंग वर्सेस रट्टा, ऑब्वियसली ऑब्वियसली रट्टे से काम नहीं चलेगा। हम कुछ क्वेश्चंस की हेल्प से भी देखेंगे कि बहुत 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 सारी सिचुएशंस होती हैं जो हम रट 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 के आगे काम में ले आते हैं। कई जगह कई जगह वो हमें जल्दी से रिजल्ट दे देती है कम समय में, तो हमें लगता है वही सही है, जबकि अच्छे एग्जाम में आईआईटी जेईई एडवांस की अगर मैं बात करूं तो रटी रटाई चीज़ें, फॉर्मूला बेस्ड चीज़ें बहुत ही कम आपको देखने को मिलती हैं। फिर हम बात करेंगे लॉ और केसेस के बारे में भी। लॉ, यूनिवर्सल लॉज जो हैं और जो इम्पोर्टेंट केसेस हैं वो दोनों डिफरेंट डिफरेंट बातें हैं। Laws are always valid, cases are specific situations. बहुत बहुत स्पेसिफिक सिचुएशंस है जिनमें बहुत बहुत सारी कंडीशंस लगी होती हैं और हम धीरे धीरे समय के साथ कंडीशन भूल जाते हैं। हमारे लिए केसेस और लॉज सब एक बराबर हो जाते हैं, जो कि बिल्कुल गलत बात है। कंसेप्ट वर्सेस शॉर्ट ट्रिक्स भी हम कुछ क्वेश्चंस में जानेंगे कि भाई शॉर्ट ट्रिक्स या कंसेप्ट क्या बेहतर है। ऑब्वियसली कंसेप्ट is बेहतर। अंग्रेजी और हिंदी को मैंने मिक्स कर दिया, पर कोई नहीं, शॉर्ट ट्रिक्स भी आनी चाहिए, मगर उन पे एम्फेसिस कंसेप्ट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए कि भाई मुझे बस शॉर्ट ट्रिक पता है और मेरा काम हो जाएगा। ऐसा बिल्कुल सोचना पाप है और पापी नहीं बनना है हमें। विजुअलाइजेशन is very important. हर किसी क्वेश्चन को, मैकेनिक्स के तो हर किसी क्वेश्चन को अगर आपने विजुअलाइज नहीं किया तो होने के चांसेस बहुत बहुत कम हो जाएंगे। ये पत्थर फेंका, वहां गिरा, ये चक्का घूमा, ये पॉइंट इधर पहुंचा, फ्रिक्शन आगे लगा, पीछे लगा, ये सारी बातें विजुअलाइजेशन के बिना पूरी नहीं हो सकती हैं। And patience, patience is very important thing while attempting an exam. अगर आप बिल्कुल तसल्ली से शांत मन और दिमाग के साथ पेपर में नहीं बैठते हो तो बड़ी ही सारी गलतियां हो जाएंगी। Which of the following is incorrect को आप which of the following is correct पढ़ेंगे, पहला ऑप्शन आपको सही लगेगा और आगे बढ़ जाएंगे। इस टाइप की मिस्टेक्स भी हम इस वीडियो में देखेंगे। तो अभी नेक्स्ट कुछ मिनटों में आपके सामने जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, एक एक्सरसाइज की फॉर्म में आप इसको लें। आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, आपको बस सिर्फ इतनी सी बात करनी है कि जैसे ही क्वेश्चन स्क्रीन पर आए अपनी वीडियो को करें पॉज और उस क्वेश्चन को करने की कोशिश करें नेक्स्ट दो मिनट में, और नेक्स्ट दो मिनट के बाद वापस से उस वीडियो को चलाएं, अपना आंसर और मैच कराने की कोशिश करें, देखें अगर आपका आंसर सही है तो बहुत सही बात है, अगर आपका आंसर गलत हुआ तो क्यों गलत हुआ, क्या कमी रह गई, क्या वो कंसेप्ट नहीं आता था या कुछ बेवकूफ़ी कर दी या कुछ इन चार पांच पॉइंट्स में से आपने कुछ गलत कर दिया। चलिए तो शुरुआत करते हैं इसी के साथ। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या कहता है, आपको बताना है displacement of point A when the wheel has performed one fourth of the rotation while rolling without slipping. ये एक व्हील है, ये इसका बॉटम मोस्ट पॉइंट है ए, ये चक्का एक चौथाई, एक चौथाई पूरा रोटेशन घूमता है बिना स्लिप हुए वाइल प्योरली रोलिंग। ये सारी चीजें आपको बेसिकली थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत तो आनी ही चाहिए। I am just giving you the idea कि भाई क्या क्या गलत क्या क्या सही आपको करना चाहिए। तो जैसे ही ये वन फोर्थ रोटेशन करेगा तो ये कितना आगे बढ़ जाएगा। ऑब्वियसली मैं बोल सकता हूं ये जो सेंटर है, ये जो सेंटर है सर्कल का, वो वन फोर्थ रोटेशन करते करते पूरे एक रोटेशन में कितना टू पाई आगे, टू पाई are आगे चला जाता है। तो वन फोर्थ रोटेशन में कितना आगे, ऑब्वियसली जितना पूरी रोटेशन में जा रहा था उसका एक चौथाई मतलब पाई आर बाई टू। और पॉइंट ए का क्या होगा, पॉइंट ए का क्या होगा, बहुत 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 ध्यान से देखने की जरूरत है। ये पॉइंट ए पीछे की ओर जाता हुआ ऐसे घूम रहा है, तो शुरू में पॉइंट ए यहाँ था, बाद में पॉइंट ए यहाँ पाया जाएगा, बाद में पॉइंट ए यहाँ पाया जाएगा। और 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 अगर आप ध्यान से देखें, ए का डिस्प्लेसमेंट रहा ये, ये रहा ए का डिस्प्लेसमेंट, तो ये दूरी है आर और ये दूरी है पाई आर बाई टू में से आर माइनस करेंगे, पाई आर बाई टू में से आर माइनस करेंगे, क्योंकि चक्का ऐसे घूमते हुए आगे बढ़ रहा है, जिसकी वजह से ए पीछे चला जाएगा थोड़ा सा। तो displacement of A is nothing but pi r by two minus r का स्क्वायर प्लस आर का स्क्वायर का होल रूट, का होल रूट। तो अगर आपका क्वेश्चन ये गलत हुआ तो मैं बताना चाहूंगा कि क्या गड़बड़ी हो, हो सकती है। सबसे पहले आपने ए पर ज़्यादा ध्यान ही ना दिया हो, आपने पहले ऑप्शन को देखा और पाई आर बाई टू लगा दिया। दूसरी, दूसरी दिक्कत आपने कहा हाँ भाई मैंने थोड़ा सा ज़्यादा सोचा मगर अभी भी बहुत सटीक नहीं रहा, तो मुझे लगा हाँ ये आर ऊपर भी तो उठेगा, तो दूसरा ऑप्शन भी लोग गलत कर देते हैं क्योंकि ये भी कुछ कुछ पास पास है। तीसरा, किसी ने काफी अच्छा सोचा मगर हड़बड़ी में, हड़बड़ी में उसने कहा भाई ये और ये मुझे तो एक जैसा दिख रहा है, यहाँ पूरा टू से डिवाइड हो रहा है और यहाँ सिर्फ pi r by two minus r है, तो इस वजह से ये भी आंसर गलत हो जाता है। नन ऑफ these को, नन ऑफ these को टिक करने के लिए बड़ा ही, बड़ा ही करेज चाहिए, बड़ी ही पेशेंस चाहिए, वो अगर आप नहीं हैं वो आप में तो गड़बड़ हो जाएगी, इसीलिए नन ऑफ these ही सही आंसर है पहले क्वेश्चन का। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से हमें बहुत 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 सारी चीज़ें सीखने को मिली।
अब बढ़ते हैं आगे दूसरे क्वेश्चन पर। फिर से मैं बोलूंगा हर क्वेश्चन में आपको यही करना है, हर क्वेश्चन में आपको जैसे ही क्वेश्चन स्क्रीन पर आए और मैं एक्सप्लेन कर दूं, वीडियो को करें पॉज और खुद सॉल्व करें और फिर आंसर मैच कराएं, तब आपको आइडिया लगेगा कि क्या गलतियां आप करते हैं अगर ये बातों पर आप ध्यान नहीं देंगे तो। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बात है जो अभी मैं आपसे बोल रहा हूं। चलिए दूसरा क्वेश्चन आ गया आपके सामने, ये है फ्लूइड डायनामिक्स से। ठीक है, fluid static, fluid dynamics, fluid से बोल देते हैं, फ्लूइड स्टैटिक से है वैसे तो। एक सॉलिड सिलेंडर है मास एम का, floating in just submerged condition as shown, find the force applied by liquid CD on the cylinder. Liquid CD की जगह हम कर देते हैं लिक्विड वन, लिक्विड वन ये है हमारा लिक्विड वन, ये है लिक्विड टू, और ये जस्ट सबमर्ज्ड है। सब जस्ट सबमर्ज मतलब लिक्विड वन अगर ये है तो ये जस्ट उसके नीचे ये सतह है, ठीक है, तो ये लगभग लगभग लिक्विड वन की सतह तक इसकी सरफेस पहुंची हुई है। तो हमें बताना है लिक्विड वन इस पर कितनी फोर्स लगा रहा होगा, लिक्विड वन इस पर कितनी फोर्स लगा रहा होगा। अगर मैं एक स्टेटमेंट में बोलूं कि क्या मैं ये लिख सकता हूं, क्योंकि ये फ्लोट कर रहा है तो mg is equal to, mg is equal to area A मानते हुए, क्रॉस सेक्शनल एरिया A मानते हुए rho one into A one A L one G plus A rho two L two G. क्या ये स्टेटमेंट सही है? आप बोलेंगे बिल्कुल सही है। ये दोनों की बाइंड फोर्स और ये वेट क्योंकि फ्लोट कर रहा है तो बराबर है। स्टेटमेंट में कोई गड़बड़ी नहीं है, स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। बट, बट पूछा क्या है? ठीक है, पूछा ये नहीं है कि इन दोनों से लगने वाली बायंट फोर्स, पूछा है लिक्विड वन जो सिलेंडर पे फोर्स लगा रहा है वो क्या है। तो अगर आप बहुत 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 ध्यान से देखें तो लिक्विड वन सिलेंडर पर ऐसी फोर्स लगाएगा सिर्फ और सिर्फ लिक्विड वन यही है, यहां तो लिक्विड टू है, तो लिक्विड वन जो फोर्स लगा रहा है वो एक्चुअल में F net by liquid one, by liquid one is nothing but, is nothing but zero, is nothing but zero. पर बहुत ही करेज चाहिए जीरो को मार्क करने के लिए। लोग क्या करते हैं, ये हो गया area of cross section L one rho one G, maximum लोग इसको मार्क कर देते हैं जो कि गलत हो जाता है। कुछ लोग टोटल बायंट फोर्स को लगा देते हैं जो कि गलत हो जाता है फिर से, और कुछ लोग कुछ कुछ एटीएम प्रेशर वगैरह ले लेते हैं जो फिर से गलत हो जाता है। तो इस मोमेंट पर अगर कोई पूछे कि भाई लिक्विड वन इस सिलेंडर पे कितनी फोर्स लगा रहा है, तो आंसर है जीरो।
ठीक है, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत है। थोड़ा सा वो ट्वीक कर देगा क्वेश्चन की लैंग्वेज को और आपका अर्थ का अनर्थ बन जाएगा। तो बहुत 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 इंपॉर्टेंट बात है ये जो मैं आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूं इन क्वेश्चंस के द्वारा। अब चलते हैं तीसरे नए टाइप के क्वेश्चन पर। ये क्वेश्चन भी बहुत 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 फेमस है। आपने एक थ्योरम याद ही कर रखी है। वो थ्योरम क्या कहती है कि भाई अगर किसी भी एक रेगुलर पॉलीगन में, किसी भी एक रेगुलर पॉलीगन में एक जगह से करंट एंटर होता है और वो करंट बट के वापस से निकल जाता है, तो सेंटर पे उस लूप की वजह से जो फील्ड आती है magnetic field at the geometric centre is zero. ये कोई लॉ नहीं है, ये एक स्पेसिफिक केस है जिसमें बहुत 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 ही सारी कंडीशंस हैं। उन कंडीशंस को मैं थोड़ा सा हाईलाइट करना चाहूँगा। कंडीशन क्या है? कंडीशन है लूप होना चाहिए एक regular polygon, equilateral triangle, square, regular pentagon, regular hexagon, circle, octagon सब चलेगा, बट रेगुलर होने चाहिए। ठीक है। दूसरी कंडीशन है वायर सेम मटेरियल की बनी होनी चाहिए, कहीं वायर मोटी पतली होने से गड़बड़ हो जाएगी। तीसरी कंडीशन की करंट एक जगह से एंटर हो और बटकर वापस दूसरी जगह से निकल जाए, करंट सर्कुलेट नहीं होना चाहिए लूप में, ये भी एक कंडीशन है। तो इन सारी कंडीशंस के बाद ये स्टेटमेंट बनती है कि सेंटर पर लूप की वजह से या जो भी क्लोज्ड फिगर है उसकी वजह से फील्ड जीरो होगी, ये भी एक बात है। ओके, तो अब इस क्वेश्चन पर आते हैं। इसमें भी यही हो रहा है, यूनिफॉर्म लूप है, स्क्वायर, करंट आई आया, ये वायर हम इनफाइनाइट मान लेते हैं और बटा ऑब्वियसली अगर आप ऊपर देखें तो ऊपर तीन पार्ट्स हैं तो रेजिस्टेंस ऊपर वाले रास्ते का होगा three R as compare to अगर मैं नीचे वाले रास्ते का रेजिस्टेंस आर बोल दूं तो करंट भी ऐसे ही बटेगा, यहां से जाएगा थ्री आई बाई फोर और ऊपर से जाएगा आई बाई फोर। पर फिर भी, फिर भी अगर देखें तो ये स्क्वायर की वजह से यहाँ पर फील्ड जीरो होगी। Find the magnetic field at the centre of square. क्या ये लिखा है कि ड्यू टू स्क्वायर बतानी है या नेट बतानी है? ऑब्वियसली हमें नेट फील्ड बतानी है, ये काम की बात है, हमें नेट फील्ड बतानी है अगर हमें कुछ नहीं बोला गया है तो। तो फिर क्या करें, स्क्वायर की वजह से तो जीरो हो गई, मगर और कुछ बचा क्या? हाँ, ये पार्ट बचा है, ये पार्ट बचा है, तो जीरो तो नहीं होना चाहिए।
कुछ लोग जीरो पर आंसर दे चुके, ओके। फिर कुछ लोग कहते हैं अरे ये तो एक इनफाइनाइट वायर मानी जा सकती है, बिल्कुल मानी जा सकती है इनफाइनाइट वायर, और उसकी वजह से ए बाई टू दूरी पर आप फील्ड निकाल लो, उसकी वजह से ए बाई टू दूरी पर फील्ड निकाल लो और आंसर लिख दो। पर बहुत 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 ध्यान से, फिर से बहुत ध्यान से मैं बोलूँगा, आपको इस पूरे सेटअप को दो भागों में बांटना है। एक हो गया स्क्वायर जिसकी वजह से फील्ड जीरो आ चुकी है, एक हो गई है ये वाली वायर जो कि एक सेमी इनफाइनाइट वायर है, जो कि यहाँ पर और यहाँ पर जो एंगल हैं वो ज़ीरो और 135 डिग्री बनाया जा रहा है। एक और बिल्कुल इसी तरीके की सेमी इनफाइनाइट वायर है जो सेम एंगल बना रही है। और अगर फील्ड की डायरेक्शन देखें, इधर करंट जाता हुआ बाहर की ओर, बाहर की ओर क्या, बाहर की ओर मैग्नेटिक फील्ड, दोनों ही बाहर की ओर मैग्नेटिक फील्ड दे रही हैं, तो दोनों की फील्ड बस ऐड होनी है, तो हमारा बी एट सेंटर आएगा। सिर्फ इन दो वायर्स के पोर्शंस की वजह से, स्क्वायर की वजह से नहीं। और ये दो वायर्स की पोर्शंस इनफाइनाइट नहीं बना रही हैं, इनफाइनाइट वायर नहीं बना रही हैं, तो हमारा आंसर होगा two into mu naught I by two pi. कितनी दूरी है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस है ए बाई टू, मगर एक एंगल है कॉस जीरो और दूसरा एंगल है कॉस वन थर्टी फाइव, जो कि हमें आंसर देगा टू से two cancel, two mu naught I by pi A, और ये आ गया क्या, one minus one by root two. और बस इतना हम सॉल्व कर सकते हैं। तो इसका आंसर भी हो गया two mu naught I by pi A, one minus one by root two. Answer हमें मिल गया नन ऑफ these. ठीक है, फिर से बहुत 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 सारे लोगों का कुछ कुछ गड़बड़ हो गया होगा। हाँ, ये ऑप्शंस बड़े सलीके से आपके लिए सजाए गए हैं कि आप इसमें फंस जाएं, आप इसमें फंस जाएं या आप इसमें फंस जाएं। बड़ा ही मुश्किल है नन ऑफ these को मार्क करना, मगर कर देना चाहिए अगर आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट हैं तो। फिर आते हैं एक और क्वेश्चन पर, find the direction of induced current when the charge moves along the axis of the ring if charge moving is constant velocity और एक्सेलरेट कर रहा है। ठीक है, तो यहां से आपको इस रिंग में इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन बतानी है as per the observer. Observer आपके सामने बिठाया हुआ है, पॉजिटिव चार्ज इसकी तरफ जा रहा है तो करंट की डायरेक्शन कैसी होगी। पहला केस देखते हैं, अगर मैं बोलूं, अगर मैं बोलूं कि वेलोसिटी कांस्टेंट है तो।
वेलोसिटी कांस्टेंट है तो या वेलोसिटी एक्सेलरेट हो रही है तो क्या डायरेक्शंस होंगी करंट की एज पर द ऑब्जर्वर। वीडियो को पॉज करें, वापस से ये का सारा काम करें और खुद कोशिश करें कौन सा आंसर मेरा सही होगा। ठीक है, तो तुक्का नहीं मारना है, तुक्का नहीं मारना है कि ए ज़्यादा बार सही हो रहा है या बी ज़्यादा बार सही हो रहा है या डी ज़्यादा बार सही हो रहा है, ये सब गड़बड़ बातें हैं। हम Physics कर रहे हैं, टोटकेबाजी नहीं, बंगाली बाबा नहीं बनना है, आईआईटीएन बनना है। ठीक है, चलो भाई, ठीक है, तो हम यहाँ पॉजिटिव चार्ज को लेके जा रहे हैं। पॉजिटिव चार्ज एक करंट एलिमेंट की तरह एक्ट कर सकता है, जिस डायरेक्शन में वो जा रहा है उसी डायरेक्शन में एक करंट एलिमेंट आप ले लो। अब अगर आप ध्यान से देखें तो इस करंट एलिमेंट की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड आ रही है वो कॉइल के प्लेन के पैरेलल आएगी, वो कॉइल के प्लेन के पैरेलल आएगी, चाहे ये करंट एलिमेंट पास या दूर हो जाए। तो मैं कह सकता हूं flux, flux due to this positive charge, magnetic flux due to this positive charge, चाहे वो कांस्टेंट वेलोसिटी से चले चाहे वो वेरिएबल वेलोसिटी से चले, to the ring will be zero, क्योंकि इसकी जो भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आएंगी वो रिंग के प्लेन के पैरेलल ही हैं। तो फ्लक्स हो गया जीरो और ये जीरो ही रहेगा चाहे वेलोसिटी कांस्टेंट हो या फिर वेलोसिटी वेरिएबल हो तब भी। तो फ्लक्स नहीं बदल रहा है समय के साथ, इस वजह से फील्ड भी नहीं आएगी। और हम कहें no induction will be there. No induction मतलब करंट की डायरेक्शन पहले या बाद में या वेलोसिटी कांस्टेंट या वेलोसिटी बदल देने से बिल्कुल फर्क नहीं पड़ेगा। सही बात है। तो ये इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन यहाँ से हमें सीखने को मिली कि इस सिचुएशन में हमें ऐसा लगता है कि करंट बढ़ गया तो कुछ आ जानी चाहिए करंट की डायरेक्शन या कम हो जानी चाहिए। हाँ, ये वाला करंट बढ़ जाएगा जब एक्सेलरेटेड मोशन होगा, पर इससे क्या, इससे क्या लेना देना हमारा। ओके, फिर हम आगे बात करते हैं। एक और क्वेश्चन हम आपके लिए लाए हैं, conducting solid sphere of mass m charge radius r and charge q। आपको बताना है rotating about its diameter, find m by L. M by L की वैल्यू आपको देनी है, m by L की वैल्यू आपको देनी है। Magnetic moment versus angular momentum, इस रेशो को हम जानते हैं गायरो या जायरो मैग्नेटिक रेशो बोला जाता है।
और बहुत ही फेमस रिजल्ट है ये Q by two M, बहुत ही फेमस रिजल्ट है Q by two M। But हम क्या करते हैं, हम इसको रट्टा मार लेते हैं Q by two M, Q by two M, Q by two M, इससे ज़्यादा हमें और कुछ नहीं पता होता। हम सीधे मग्गा सा मार लेते हैं कि भाई Q by two M is M by L। पर ये आ कैसे रहा है, क्यों आ रहा है, क्या ये एक यूनिवर्सल लॉ है या एक ये स्पेसिफिक सिचुएशन है? ठीक है, और अगर वो स्पेसिफिक सिचुएशन है तो क्या कंडीशंस है जिनके अंडर ये वैलिड है और क्या कंडीशंस है जब ये वैलिड नहीं रहेगा, ये सारी बातें हमें समझ लेनी चाहिए, अदरवाइज अदरवाइज हम फंस जाएंगे इस टाइप की चीज़ों में। तो देखते हैं, ये रेशो जो है, ये रेशो जो है ये वैलिड तो है हर सिचुएशन में, बट वो सिचुएशन क्या है, वो सिचुएशन है when distribution of charge, when distribution of charge comma mass are same। जैसे जैसे चार्ज फैला हुआ है यूनिफॉर्मली, जहां जहां चार्ज फैला हुआ है मास भी यूनिफॉर्मली वहीं वहीं फैला हुआ हो, बट ये स्पेसिफिक सिचुएशन यहां फेल हो जा रही है। कैसे? ये एक सॉलिड कंडक्टिंग स्फीयर है, ये एक सॉलिड कंडक्टिंग स्फीयर है। क्या सॉलिड कंडक्टिंग स्फीयर के अंदर मास होगा? सॉलिड कंडक्टिंग स्फीयर के अंदर मास होगा, ऑब्वियसली होगा। पर क्या सॉलिड कंडक्टिंग स्फीयर को अगर मैं चार्ज दूंगा तो चार्ज अंदर बैठेगा क्या? नहीं, सारा चार्ज बाहर बैठेगा और इसी वजह से ये सिचुएशन गड़बड़ हो गई। मास पूरे वॉल्यूम में फैला हुआ है जबकि चार्ज सिर्फ सरफेस पर फैला हुआ है। अब अगर आप Q by two M answer लिख दोगे तो गलत हो जाएगा। अब अगर आप Q by two M answer लिख दोगे तो गलत हो जाएगा। तो सबसे पहले Q by two M को तो हम रफा दफा कर देते हैं। अब बात करते हैं कि सॉल्व कैसे होगा। तो सबसे पहली बात, अगर मैं बोलूं कि इसका मैग्नेटिक मोमेंट, इसका मैग्नेटिक मोमेंट चाहे ये सॉलिड है या हॉलो है सेम होगा, क्योंकि मैग्नेटिक मोमेंट डिपेंड करता है चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन पर। तो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन तो सॉलिड कंडक्टिंग या हॉलो कंडक्टिंग दोनों में सतह पर ही होने वाला। तो हम निकाल लेते हैं magnetic moment of solid sphere, जिसको मैं बोल रहा हूं ये बराबर है magnetic moment of hollow sphere. Hollow sphere का मैग्नेटिक मोमेंट आप कैसे लिख सकते हो? हॉलो स्फीयर का मैग्नेटिक मोमेंट आप लिख सकते हो L of hollow sphere into Q by two M, क्योंकि हॉलो स्फीयर में ये रेशियो मैच कर जाता है। हॉलो स्फीयर में मास भी सतह पर है और चार्ज भी सतह पर है, तो यहाँ हम ये एक्सप्रेशन यूज कर सकते हैं। What is L of hollow sphere? L of hollow sphere, hollow sphere का मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए, जो कि है two by three M R square omega into Q by two M, into Q by two M, two से टू कैंसिल और हमें मिल गया क्या, M R square omega Q by three M, M M दोनों कैंसिल ही हो गए, एक छोटा बड़ा लिख दिया कोई बात नहीं, तो एम कैंसिल, हमें मिला Q R omega square by three. But अभी रुको रुको रुको, ये सिर्फ मैग्नेटिक मोमेंट आया है सॉलिड स्फीयर का, अभी हमें निकालना है L of solid sphere. L of solid sphere लिखने का तरीका बहुत ही सिंपल है, क्या, आई ऑफ सॉलिड स्फीयर जो कि होता है two by five M R square और into what, into omega. और अब मुझे इन दोनों का रेशो ले लेना है, अब मुझे मिलेगा M of solid sphere divided by L of solid sphere. क्या आएगा वैल्यू में, ये वैल्यू में मुझे मिलेगा, यहां से मुझे मिला m is one by three और this is two by five, तो बना ये फाइव बाई सिक्स, कितना, Q R omega square, that is the expression. तो ओ सॉरी, नीचे वैल्यू भी डाल देनी है हमें, M R omega square, M R omega square, तो आर ओमेगा स्क्वायर गायब, five by six Q by M, तो हमारा आंसर सी मैच कर जाएगा। ये एक इंपॉर्टेंट, इसको एक्सेप्शन नहीं बोलते, इसको बोलते हैं डिफरेंस, लॉ और केस में, लॉ और थ्योरम में। तो ये जो थी, कई सारी हमने थ्योरम्स देखी इन चार पांच क्वेश्चंस में, जो कि गड़बड़ आंसर देने लगी, क्योंकि थ्योरम की ना कंडीशन है कि ऐसा होगा तो ये होगा। Laws are universal thing, energy is conserved, charge is conserved, हमेशा है तो है, ठीक है। नेट टॉर्क is zero अगर external, oh sorry, angular momentum is conserved अगर नेट टॉर्क जीरो है, तो ये सारी चीजें हमें पता हैं, ये हमेशा वैलिड हैं। बट इस टाइप की सिचुएशन हमेशा वैलिड नहीं होती, इसके पीछे एक छोटी सी कंडीशन लगी होती है, उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर मैंने वो ध्यान नहीं रखा तो गलती होने के चांसेस बहुत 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 ज़्यादा हो जाएंगे। और इसी के साथ, इसी के साथ मैं एक छोटी सी बात और बोलना चाहूँगा आपको कि ये सिर्फ, ये सिर्फ जो मैं एक्सरसाइज आपके साथ कर रहा हूँ, ये सिर्फ Physics में नहीं, ये सिर्फ केमिस्ट्री में नहीं, ये कॉमन, कॉमन सेंस वाली एक्सरसाइज है, किसी भी चीज़ के साथ की जा सकती है। एक छोटा सा एनालिसिस और, एक छोटा सा एनालिसिस और, एक छोटा सा गेम खेलने वाला हूं मैं आपके साथ। ये गेम क्या है, आपको मैं एक डिवीजन का क्वेश्चन देने वाला हूं।
ठीक है, रूल्स बता रहा हूं। दूसरा, आपको टू डेसिमल प्लेस तक सॉल्व करना है, आपको टू डेसिमल प्लेस तक सॉल्व करना है, कोई राउंड ऑफ करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, और तो और, और तो और कोई राउंड ऑफ करने की जरूरत नहीं है, बट आपको 30 सेकेंड से कम लेने हैं, आपको 30 सेकेंड से कम लेने हैं। ये एक एनालिसिस आप अपने साथ करें, जल्दी से ये काम करेंगे तो आपको और क्लैरिटी होगी कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूं। तो जल्दी से मैं बोर्ड पर एक छोटा सा क्वेश्चन लिख रहा हूं, ten thousand eighty five and divided by eighty four. इसका आंसर जल्दी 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 से करके बताएंगे मुझे, और खुद से खुद से एनालिसिस करना है कि क्या आंसर मैंने सही निकाला या नहीं। वीडियो को कर दें पॉज, अगले 30 सेकेंड में ये काम करने की कोशिश करें और 30 सेकेंड के बाद जैसे ही आप इसको खोलें आप आंसर देखें और देखें मैच हो रहा है या नहीं। कैलकुलेटर का यूज ना करें, ये आपके लिए एक सेल्फ एक्सरसाइज है। तो इसका आंसर मैं बता दूं, बता दूं क्या? ठीक है, इसका आंसर आना चाहिए 120.059 या 120.06 भी कोई लिख रहा है तो चलेगा, बट अगर कोई ऐसे लिख रहा है 12.6, 12.06, 120.6, तो ये पाप हैं, ये बिल्कुल गलत है। और अगर आप सच बोल रहे हैं तो आप में से बहुत सारे लोग इस कैटेगरी में बिलोंग कर रहे होंगे, अगर आप लोग सच बोल रहे हैं तो। ठीक है, कई सारे लोगों के सही भी हुआ होगा। तो they are cautious people, they have patience, उनमें स्थिरता है। तो ये सारी चीज़ें हमें डेवलप करने की ज़रूरत नहीं है। It is not about physics कि आप Physics में गलतियां करते हैं, आप गलतियां कहीं भी कर सकते हैं जहां टीचर को पता है कि ये एक डार्क एरिया है जहां जनरली जनता गलत हो जाती है। जैसे कि मुझे इस डिवीजन के बारे में पता है कि ये डिवीजन बड़ी क्रिटिकल टाइप की है, डेसिमल से पहले भी ज़ीरो आ रहा है, डेसिमल के बाद भी ज़ीरो आ रहा है। ऐसी डिवीजन मैक्सिमम लोग गलत कर देते हैं अगर वो केयरफुली नहीं करते हैं तो। तो इसी के साथ, इसी के साथ मैं ये बोलना चाहूँगा कि अगर आपका इन पाँच छः क्वेश्चंस में से कोई भी गलत हुआ तो ज़रूरत है कुछ इंटरेस्टिंग कंसेप्ट की, कंसेप्ट में इम्प्रूवमेंट की और बहुत बहुत सारी ट्रेनिंग की आपको। तो चलिए मिलेंगे हम जल्द ही प्रयास बैच में, प्रयास 2.0। इसी के साथ okay, bye bye, see you there.